भारत सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए crude और रिफाइंड एडिबल oil पर बेसिक इंपोर्ट ड्यूटी यानी आयात शुल्क 20 प्रतिशत बढ़ा दिया है। माना जा रहा है कि सरकार के इस फैसले से तिलहन की कम कीमतों से जूझ रहे किसानों की बड़ी मदद हो सकेगी। साथ ही तिलहन वाली फसलों खासतौर पर सोयाबीन के दाम भी बढ़ेंगे। गौरतलब है कि सोयाबीन का भाव महाराष्ट्र में विधानसभा चुनावों से पहले बड़ा राजनीतिक मुद्दा बना हुआ है। सरकार के फैसले के बाद 14 सितंबर से कच्चे पाम oil, सोया oil और सूरजमुखी तेल पर 20 फीसदी ड्यूटी बढ़ा दी गई है। इससे इन तीनों ही तेलों पर कुल इंपोर्ट ड्यूटी पाँच दशमलव पाँच फीसदी से बढ़कर सत्ताईस दशमलव पाँच फीसदी हो जाएगी। ये तीनों ही तेल भारत के agriculture infrastructure and development cess and social welfare surcharge के तहत आते हैं। केंद्र सरकार के फैसले से खाद्य तेल की कीमतें बढ़ सकती हैं और मांग कम हो सकती है। इसका नतीजा होगा कि पाम oil, सोया oil और सूरजमुखी तेल की विदेशी खरीद पर असर पड़ेगा और उसमें गिरावट आ सकती है। Bureau report, Market Times TV.